नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं spu update YouTube channel. Maharashtra में dahi handi को लेकर राजनीति तेज हो गई है। Maharashtra सरकार ने जहां कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए dahi handi का त्यौहार नहीं मनाने का निर्णय लिया है, वहीं विपक्ष में बैठी बीजेपी इस फैसले का विरोध कर रही है। इस बीच dahi handi मंडल के लोगों का कहना है कि जब सरकार खुद नियमों का पालन नहीं करती है तो वे उन्हें मना कैसे कर सकती है। दोस्तों, Mumbai के प्रसिद्ध जय जवान dahi handi मंडल के साथ सैकड़ों लोग जुड़े हुए हैं जो शहर के अलग अलग कोनों में रहते हैं। अधिकांश गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं और काम करने के बाद कुछ इस तरह से dahi handi से पहले प्रैक्टिस करते हैं। जय जवान का नाम Guinness book of world record में भी दर्ज है। dahi handi के इनाम राशि से मिलने वाले पैसों से यह अपने संगठन के कुछ लोगों की पढ़ाई में मदद के साथ साथ सामाजिक मदद भी करते हैं, लेकिन दो सालों से यह नहीं मनाया जा रहा है। वहीं दोस्तों, बीजेपी विधायक राम कदम कहते हैं कि हिंदू विरोधी कोई भी फैसला हम Maharashtra सरकार का नहीं सुनेंगे, इस उत्सव को हम मनाएंगे। सरकार अगर नियम लाती है तो उसका पालन कर इसे मनाएंगे। सरकार का कहना है कि कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते dahi handi का त्यौहार नहीं मनाया जाना चाहिए। यह बात सही भी है, लेकिन जब सरकार में शामिल लोग राजनीतिक रैली करेंगे, जनयात्रा करेंगे, किसी दूसरे नेता के घर के बाहर भीड़ इकट्ठा कर प्रदर्शन करेंगे, खुद नियमों का पालन नहीं करेंगे, तो फिर आखिर उनकी इन बातों को जनता गंभीरता से कैसे लेगी। ऐसे में जरूरत है कि सरकार पहले नियमों का पालन खुद करे और दूसरे के लिए एक मिसाल कायम करे। फिलहाल दोस्तों, सरकार की तरफ से dahi handi न मनाने का फैसला लिया गया है। इसी तरह दोस्तों, Maharashtra Mumbai की सभी ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। धन्यवाद।